इकाई चार भागो दोडो नाचो गाओ ये एक कविता है जिसके कवी है स्री दर्मपाल सास्त्री पढ़िना लिखना खाना पीना नहीं इसी को कहते जीना जीना है तो हसो हसाओ गर से खुली हवा में आओ आपस में मिल प्रेम बढ़ाओ सुनो रदय की ओर सुनाओ भागो दोडो नाचो गाओ ये एक प्रेड़क कविता है जिसमें स्री दर्मपाल सास्त्री जी ने बच्चों को जीवन जीने का सही ठंग बताया है जीवन जीने के लिए सर्वांगी विकास होना परम आवश्यक है जीवन जीने का सही तरीका है कि आप हसो और दुसरों को भी हसाओ गर से बाहर खुली हवा में आओ और आपस में मेल जोल बढ़ा कर प्रेम और मेत्री का विकास करो लोगों के साथ विचारों का आदन पढ़ने में दिल खूब लगेगा नीन्द बहुत आयेगी गारी पास नफटकेगी बीमारी उठो जरा आलस यवगाओ साथी मित्रों को भी साथ लाओ भागो दोरो नाचो गाओ कभी कहते हैं कि भागने दोरने और नाचने गाने से खाना पीना अच्छी तरह से पच्छता है तदा पढ़ने में भी खुब मन लगता है ये सब काम करने से निंद अच्छी आती है और बीमार्या होने का खत्रा भी नहीं रहता इसलिए हमें आलस्य को भगा कर सभी मित्रों के साथ भागना दोरना नाचना गाना चाहिए पढ़ना लिखना नहीं मना है लेकिन उनकी अलग जगह है पढ़ने के ही समय पढ़ाई हसी खुशी के समय हसाई इन दोनों को साथ निभाओ जीवन के दोनों सुक पाओ भागो दोरो नाचो गाओ और पढ़ने के समय एकागरता से पढ़ाई और हसी-खुशी के समय हसाई होनी चाहिए इन दोनों का हमारे जीवन में बहुत महत्व है